Hello everyone, welcome to beyond teachings. मैं हूं आपका फिजिक्स टीचर सुमन शंकर। तो अभी हम लोग बात करने वाले हैं किसके बारे में स्टूडेंट्स? अभी हम लोग बात करने वाले हैं पावर के बारे में, राइट। तो प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, याद होगा आपको। प्रीवियस सेशन में क्या पढ़ा था हमने? हमने एनर्जी पढ़ा था, ठीक है। उसके पहले हम लोगों ने वर्क के बारे में जाना, उसके बाद फिर हम लोगों ने एनर्जी से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल भी किए, राइट। और फिर हम लोगों ने काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी से रिलेटेड न्यूमेरिकल के बारे में जाना और क्या होता है ये हमने जाना, ठीक है। अब एनर्जी के बाद जो चीज़ आती है आपके टॉपिक में वो क्या है? वो है पावर, राइट। तो पावर, सबसे पहले पावर क्या होता है? तो पावर अगर मैं एक नॉर्मल लैंग्वेज में बात करूं, जैसे हम लोग सब बात करते हैं, तो पावर का मतलब क्या होता है? किसी का, किसके बारे में बात करते हैं? शक्ति के बारे में बात करते हैं, राइट। पावर मतलब कि जिसका पावर ज़्यादा होता है वो काम को क्या कर पाता है? जल्दी कर पाता है, कर पाता है ना। जैसे मान लेते हैं कि सपोज दो काम है, सपोज फील्ड की सफाई करना है स्कूल का, हम लोग स्कूल का फील्ड है, हमें उसको क्या करना है? साफ़ करना है। तो हमने क्या किया, दो स्टूडेंट्स को इस पर लगा दिया। तो एक जो है वो क्या है, एक जो है वो थोड़ा पावरफुल है, पावरफुल मतलब कि उसका ताकत ज़्यादा है, थोड़ा हट्टा कट्टा है वो लड़का, ठीक है। और दूसरा जो है वो क्या है, थोड़ा दुबला पतला सा है, थोड़ा उसका उतना उसके शरीर में ताकत नहीं है, राइट, कमज़ोर बच्चा है, समझ सकते हैं। तो अब क्या हुआ, अगर सेम वर्क को हम क्या करते हैं, सेम वर्क है, दोनों को सेम वर्क दिया गया, मतलब दोनों को क्या बोला गया, एक फील्ड का एक पार्ट दे दिया गया, दोनों को क्या करना है, उसको क्लीन करना है। तो जो बच्चा क्या होगा, वर्क तो दोनों का सेम है, ठीक है ना, वर्क तो दोनों ही कंप्लीट करेंगे करेंगे, लेकिन क्या होगा कि जो बच्चा क्या है, थोड़ा दुबला पतला कमज़ोर वाला बच्चा है, वो क्या करेगा, वो उसको करने में ज़्यादा टाइम लगाएगा, ज़्यादा टाइम लगाएगा ना, क्योंकि उसके पास क्या है, उसके पास उतना ज़्यादा पावर नहीं है, वो टाइम ज़्यादा लगा रहा है। और जो बच्चा क्या है, थोड़ा पावरफुल बच्चा है, मतलब कि थोड़ा हट्टा कट्टा है और अच्छा है, ठीक है ना, मतलब हेल्दी है सपोज, तो क्या करेगा वो वो क्या करेगा, वो कम टाइम में उस काम को कर देगा, कर देगा ना, नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं दो कार है, दो कार है मेरे पास, एक है एक है सिंपल पुराना सा कोई कार है, मान लेते हैं कि मारुति एट हंड्रेड, ठीक है ना। तो एक पुराना सा कार है मेरे पास मारुति एट हंड्रेड है, और दूसरा एक कार मेरे पास है बी एम डब्ल्यू सपोज, ठीक है ना। अब ये दोनों व्हीकल्स क्या है, ये दोनों व्हीकल्स बहुत डिफरेंस है, है ना। एक क्या है, एक पुराने ज़माने का है, एक क्या है नए ज़माने का है बी एम डब्ल्यू। तो दोनों में डिफरेंस क्या है कि दोनों को अगर मैं क्या करता हूँ, दोनों कार पे अगर बैठ के मुझे कुछ जर्नी ट्रैवल करना है, ठीक है, तो क्या होगा कि जो पावरफुल वाला कार होगा वो मेरा काम क्या कर देगा, जल्दी कर देगा, कर देगा ना। इसका क्या है, इसमें पिकअप भी ज़्यादा है, इसका माइलेज सारा सब कुछ क्या है इसका ज़्यादा है, पावरफुल गाड़ी, इसका इंजन क्या है ज़्यादा पावरफुल है, तो एक काम को क्या करेगा, जल्दी करेगा, ये हम लोग का जर्नी को जल्दी कंप्लीट करेगा। लेकिन वही ये ऊपर वाला जो गाड़ी है, मारुति वाला गाड़ी, उसमें क्या है, उसका प्रॉब्लम क्या है, पुराना गाड़ी है तो उसका इंजन उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, तो उसका पावर थोड़ा कम है, तो उस जर्नी को करने में हमें क्या लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा।
मतलब कि सारा ओवरऑल बताने का मतलब क्या हुआ कि जो पावर है, ठीक है, पावर में सबसे पहला चीज़ क्या होता है, पावर से पहला चीज़ क्या होता है, पावर का यूज़ हम लोग करते हैं क्या करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए, ठीक है ना। जैसे इस बी एम डब्ल्यू और इस एट हंड्रेड का यूज़ मैं किस लिए कर रहा हूँ, मैं कोई जर्नी कंप्लीट करने के लिए कर रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे उन दोनों बच्चों को मैंने काम पे क्यों लगाया, क्योंकि मुझे क्या करना था, मुझे फील्ड की सफाई करनी थी। वो क्या था, वर्क था, कुछ वर्क मैं करता हूँ पावर से, लेकिन उस वर्क को मैं कितने टाइम में करता हूँ, ठीक है, उस वर्क को करने का मेरा रेट क्या है, मतलब उसको करने में कितना टाइम लगा रहा हूँ, उसको मैं क्या बोलता हूँ, उसका पावर बोलता हूँ। और जो कम टाइम लगाता है और उस वर्क को कर लेता है पहले ही, उसका पावर क्या होगा, ऑब्वियसली ज़्यादा होगा। और जो क्या करेगा, ज़्यादा टाइम लगाएगा और तो उसका क्या होगा, पावर उसका कम होगा। वर्क तो दोनों को ही करना है, जैसे वर्क इस दोनों कार को ही करना है, क्या वर्क है इनका, इनको जर्नी कंप्लीट करना है, कोई डिस्टेंस दिया वहाँ तक पहुँचना है। लेकिन ये क्या कर रहा है, बी एम डब्ल्यू क्या कर रहा है कि टाइम कम लगा रहा है, राइट। इसीलिए क्या हो रहा है, उसका पावर मैं बोलूँगा ज़्यादा है, ज़्यादा पावरफुल गाड़ी है वो, ठीक है। समझ में आ रही है बात। तो सबसे पहले पावर होता क्या है, तो पावर को अगर मैं डिफाइन करूं तो पावर को डिफाइन कैसे करते हैं हम लोग, power is define as the rate of doing work, simple, ठीक है ना, रेट ऑफ डूइंग वर्क और rate of transfer of energy. तो मतलब किसी भी काम को करने के लिए जितना टाइम वो लगा रहा है उसका रेट क्या है। रेट का मतलब क्या होता है, रेट का मतलब होता है जब किसी भी चीज़ को हम लोग टाइम के साथ कंपेयर करते हैं तो उसका रेट अगर क्या होगा, वही उसका पावर है, ठीक है। किसी भी काम को करने के लिए का जो रेट है वो उसका पावर है। या फिर मैं दूसरे वर्ड में इसको क्या बोल सकता हूँ कि the rate of transfer of energy. तो किसी भी काम को करने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे अपना एनर्जी उस काम में ट्रांसफर करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। तो उस एनर्जी को मैं कितनी जल्दी ट्रांसफर कर पा रहा हूँ, वही क्या होता है, पावर होता है। समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। जैसे फील्ड को साफ करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे अंदर जो भी पावर है मैं क्या करूँगा, उसको एनर्जी के रूप में कहाँ पे लगाऊंगा, मैं उस फील्ड को साफ करने में लगाऊंगा, ठीक है। और जितना जल्दी मैं वो काम को कर पाऊंगा तो मेरा पावर क्या है, ज़्यादा है। समझ में आई बात। तो पावर को हम लोग डिफाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। अगर एग्जाम में आता है इसका डेफिनेशन लिखने तो हम लोग दोनों में से कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर हम रेट ऑफ डूइंग वर्क लिख सकते हैं या rate of transfer of energy लिख सकते हैं, दोनों ही सही है। समझ में आ रही बात। तो पावर का मतलब क्या हुआ, power is a rate of doing work, ठीक है। मतलब किसी भी काम को करने के लिए को हम किस रेट से कर रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं पावर, ठीक है। पावर को हम लोग जनरली पी से डिनोट करते हैं और पावर को मैथमेटिकली हम लोग लिखते हैं P is equal to W by T, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है पावर को मैथमेटिकली कैसे लिखता हूँ मैं, P is equal to W by T से लिखता हूँ। डब्ल्यू का मतलब क्या है यहाँ पे, वर्क है, और टी का मतलब क्या है यहाँ पे, उस वर्क को करने में कितना टाइम लग रहा है, that is T, ठीक है। तो दोनों का रेशियो क्या होता है, पावर होता है, रेट ऑफ डूइंग वर्क। समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। अब पावर को अगर मैं क्या करूँ, इससे अगर मैं निकालना चाहूँ इसका एस आई यूनिट, ठीक है ना, तो S I unit of power यहाँ से क्या निकलेगा, वर्क है तो वर्क का ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल होता है, मुझे पता है। टाइम का ऐसा यूनिट क्या होता है, सेकंड होता है। तो पावर का क्या होगा ऐसा यूनिट, जूल पर सेकंड। समझ में आ रही बात? तो पावर का ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल पर सेकंड होता है, ठीक है। और जूल पर सेकंड को हम लोग बोलते हैं, उसका दूसरा नाम क्या है, उसका दूसरा नाम है वाट, ठीक है ना। याद है जेम्स वाट का नाम सुना है आपने, साइंटिस्ट थे, तो उन्हीं के नाम पे क्या है, पावर का यूनिट को रखा गया है वाट, ठीक है। तो जूल पर सेकंड का दूसरा नाम क्या होता है, वाट होता है। तो मैं ये लिखूं या फिर ये लिखूं, दोनों सही है पावर का यूनिट, ठीक है ना। समझ में आ रही बात? अब बात करते हैं क्या कि अगर किसी भी चीज़ का या अगर किसी भी ह्यूमन का या फिर किसी भी कार का मुझे अगर पावर सपोज कैलकुलेट करना है, ठीक है ना, तो मैं एट the instant उसका पावर कैलकुलेट नहीं कर सकता हूँ। समझ में आ रही बात? जैसे फॉर एग्जांपल अगर इस बी एम डब्ल्यू का मुझे क्या करना है, मुझे पावर कैलकुलेट करना है, तो मैं कैसे कैलकुलेट करूँगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है, हर सेकंड में वर्क कर रहा है ना। पावर का मतलब क्या हुआ, डब्ल्यू बाई टी, मतलब पर सेकंड वो कितना वर्क कर रहा है। तो पर सेकंड अगर मैं वर्क निकालने के लिए जाऊँ उसका, तो पूरा जर्नी के लिए क्या हो रहा है, एक एक सेकंड एक एक सेकंड में कैलकुलेट करना क्या है, बहुत मुश्किल है, मुश्किल है ना। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, हम लोग एवरेज पावर निकालते हैं। सिंपल सा चीज़ है, उसका हम लोग क्या निकालेंगे, एवरेज पावर। एवरेज पावर का मतलब क्या होता है, average power is defined as the ratio of total energy consumed, ठीक है। कैसे हम लोग डिफाइन करते हैं एवरेज पावर को, टोटल एनर्जी कितना वो कंज्यूम कर रहा है, मतलब एनर्जी का मतलब क्या है, वर्क है। मुझे पता है प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने पढ़ा है और आप जानते हैं कि दोनों का यूनिट भी सेम होता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि total energy consumed by total time taken, ठीक है। मतलब किसी भी काम को करने के लिए, ठीक है, किसी भी वर्क को करने के लिए वो कितना एनर्जी कंज्यूम कर रहा है और उसका एनर्जी को कंज्यूम करने में वो कितना टाइम ले रहा है, तो उसका मैं क्या बोलता हूँ, उसका एवरेज पावर। समझ में आ रही है बात? मतलब कि अगर इस बी एम डब्ल्यू का पावर मुझे फाइंड करना है तो मैं इसका अगर एवरेज पावर कैसे निकालूंगा कि टोटल जर्नी में पहले मैं देखूंगा कि वो क्या कर रहा है, कितना एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, राइट, और फिर मैं उसको टोटल टाइम से डिवाइड कर दूंगा। मतलब उस जर्नी को कंप्लीट करने में जितना टाइम लग रहा है, जब उस दोनों को मैं डिवाइड करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, एवरेज पावर मिलेगा, ठीक है। और इसका नाम होता है एवरेज पावर, तो इसका नाम क्या होता है, इंस्टेंटेनियस पावर। मतलब किसी इंस्टेंट में अगर मुझे पावर निकालना है, जैसे मुझे बोला गया कि ये बी एम डब्ल्यू चल रहा था, तो जैसे ही टाइम कितना था, पच्चीस सेकंड था, पच्चीस सेकंड था, तब इसका पावर कितना था, ठीक है। तब उस केस में मैं क्या निकालूंगा, इस फॉर्म से इसका पावर निकालूंगा। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो ये तो बात थी पावर की, उसके डेफिनेशन की, पावर क्या होता है, उसका डेफिनेशन क्या होता है, मैथमेटिकल फॉर्म ऑफ पावर क्या होता है, ठीक है ना। अब हम लोग जैसे पढ़ रहे थे, जिस तरह से अभी स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे थे, वर्क में भी हम लोगों ने पढ़ा था define one joule of work, ठीक है, एनर्जी में भी हम लोगों ने पढ़ा define one joule of energy, ठीक है। सिमिलरली हम लोग पावर में भी पढ़ते हैं कि define one watt of power, ठीक है ना। जैसा ही मैंने आपको बताया कि पावर का ऐसा यूनिट क्या होता है, वाट होता है, राइट। तो उसका हम लोग क्या करते हैं, उससे हम लोग वन वाट पावर का डेफिनेशन निकालते हैं।
तो वन वाट पावर का डेफिनेशन क्या हुआ कि पावर का जो मैथमेटिकल फॉर्म होता है होता है P is equal to W by T, मुझे पता है, पता है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पावर कितना है, वन वाट पावर है सपोज, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, वन जूल ऑफ वर्क, ठीक है, one joule of work one second में जब कोई ऑब्जेक्ट करता है तो मैं इसका पावर क्या बोलता हूँ, वन वाट ऑफ पावर, ठीक है। मतलब अगर वर्क कितना है, वर्क है अगर वन जूल और टाइम कितना है अगर वन सेकेंड है, तो मैं इसको क्या बोलूँगा, इसको मैं बोलूँगा वन वाट ऑफ पावर। समझ में आ रही बात, ठीक है। मतलब एक जूल का वर्क करने में वन जूल पर सेकेंड में जो वो वर्क कर रहा है उसमें जो पावर वो कंज्यूम कर रहा है। समझ में आ रही बात। जैसे यहाँ पे लिखे लिखा हुआ है कि if an agent, agent का मतलब होता है कि जो उस वर्क को कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे कार का मैंने एग्जांपल दिया, स्टूडेंट का मैंने एग्जांपल दिया, तो स्टूडेंट्स क्या है, एजेंट्स हैं, वो क्या कर रहे हैं, उस वर्क को करते हैं। समझ में आ रही है बात। तो बोल रहे हैं कि if an agent does work at the rate of one joule per second, ठीक है, अगर कोई भी वर्क कैसे हो रहा है, वन जूल पर सेकेंड में हो रहा है, मतलब कि वन जूल पर सेकेंड बोलने का मतलब क्या हुआ कि एक सेकेंड में एक जूल वर्क अगर होता है तो मैं क्या बोलता हूँ उसको, क्या बोलता हूँ, वन वाट ऑफ पावर बोलता हूँ। समझ में आई बात। तो कभी कभी एग्जाम में क्या होता है, ये पूछ देता है कि define one watt of power, तो सिंपली हम लोग लिख देंगे ये चीज़ क्या, if an agent does work at the rate of one joule per second, ठीक है। या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं, if one joule of work is done in one second then power is said to be one watt. समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये बात है पावर की। उसके अलावा कभी कभी क्या होता है कि कभी कभी हम लोग बहुत ज़्यादा पावर लगाते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, वाट से बड़ा यूनिट लेना पड़ता है, लेना पड़ता है ना। जैसे जूल का हम लोगों ने पढ़ा था एनर्जी में कि जूल का बड़ा यूनिट क्या होता है, किलो जूल होता है, राइट, याद होगा। सिमिलरली पावर में भी क्या होता है कि पावर जब मुझे कैलकुलेट करना होता है तो मैं कभी कभी क्या करता हूँ, उसका बड़ा यूनिट लेता हूँ। बड़ा यूनिट का मतलब क्या होता है, मल्टीपल यूनिट्स लेता हूँ, ठीक है। तो मल्टीपल यूनिट जो पावर का होता है वो क्या होता है, वो होता है किलो वाट। किलो का मतलब तो पता ही आप लोगों को, वन थाउजेंड, ठीक है। तो वन किलो वाट जो होता है वो किसके बराबर होता है, वन किलो वाट बराबर होता है वन थाउजेंड वाट के, ठीक है। One kilo watt is equal to one thousand watt, और वाट का दूसरा नाम क्या है, जूल पर सेकेंड। तो मैं ये भी बोल सकता हूँ कि one kilo watt is equal to क्या, वन थाउजेंड जूल पर सेकेंड। समझ में आ रही बात, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये बात है पावर की। अब पावर से रिलेटेड क्या होता है, कभी कभी एग्जाम में क्या होता है, न्यूमेरिकल पूछ देता है, ठीक है ना। पावर से रिलेटेड न्यूमेरिकल एग्जाम में पूछा जाता है, तो उसके लिए मुझे क्या याद रखना है, मुझे बस एक फॉर्मूला याद रखना है। कौन सा फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, power is equal to work by time. समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। तो आइए एक एग्जाम्पल इसका देखते हैं। ncert का एग्जाम्पल है कि हम लोग पावर का फॉर्मूला को यूज करके किस तरह से न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। तो ncert का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, आपके बुक में भी होगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि two girls each of weight four hundred newton, ठीक है, दो लड़कियां हैं, दोनों का वेट वेट दिया हुआ, राइट, मास नहीं, वेट is what, force, ठीक है।
तो दो लड़कियां हैं, टू गर्ल्स, दोनों का वेट कितना है, फोर हंड्रेड न्यूटन है, ठीक है। उनको क्या करना है, वो क्या कर रही है, climb up a rope through a height of eight metre, ठीक है। एक हाइट है एट मीटर का, वो क्या कर रही है, एट मीटर का हाइट को क्लाइंब कर रही है रोप के सहारे, रस्सी के सहारे उनको ऊपर चढ़ना है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। बोल रहे हैं कि we name one of the girl as A, एक लड़की का नाम हम ए मान लेते हैं और दूसरे का नाम हम मान लेते हैं बी, ठीक है ना। एक लड़की का नाम ए है, दूसरे का नाम बी है। अब गर्ल ए जो है वो कितना टाइम ले रही है ऊपर चढ़ने के लिए, वो ले रही है ट्वेंटी सेकेंड का टाइम, ठीक है। और गर्ल बी जो है वो कितना टाइम ले रही है, वो ले रही है फिफ्टी सेकेंड का टाइम, ठीक है। तो मुझे कैलकुलेट क्या करना है कि इन दोनों में से जो पावर किसका ज़्यादा है, ठीक है, किस गर्ल का पावर ज़्यादा है। तो कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले मैंने जैसे आपको बताया हमेशा कि न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए सबसे पहला काम क्या करते हैं हम लोग, उसका डेटा कलेक्शन करते हैं। तो जो जो गिवन है पहले उसको लिख लेते हैं। तो गिवन हमारे पास क्या क्या है, सबसे पहले वेट दिया हुआ है, weight of girl A is equal to weight of girl B, यही दिया हुआ है ना, दोनों का वेट सेम है। तो पहले वाली लड़की का वेट को डब्ल्यू ए मान लेते हैं, दूसरे को डब्ल्यू बी मान लेते हैं। कितना दिया हुआ है, फोर हंड्रेड न्यूटन, ओके। उसके बाद बोल रहे हैं क्या कि हाइट कितना दिया हुआ है, जिस हाइट पे दोनों को चढ़ना है कितना दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है एट मीटर, हाइट दिया हुआ है एट मीटर, ठीक है ना। अब गर्ल ए जो है वो कितना टाइम ले रही है, तो ट्वेंटी सेकेंड ले रही है, तो हम इसको मान लेते हैं टी ऑफ ए, मतलब time taken by girl A, right. तो time taken by girl A is what, twenty second. Similarly हम ले लेते हैं time taken by girl B, कितना दिया हुआ है, फिफ्टी सेकेंड, ठीक है। मैं लिख दिया यहाँ पे फिफ्टी सेकेंड। अब मुझे क्या करना है, दोनों का पावर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, पहले पावर निकालता हूँ किसका, गर्ल ए का। तो पावर ऑफ गर्ल ए क्या हो जाएगा, work done by girl A divided by time taken by girl A होगा ना, क्योंकि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, डब्ल्यू बाई टी। तो work done by girl A and time taken by girl A, right. अब निकाल लेते हैं यहाँ से, वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, हम लोगों ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था, वर्क डन पोटेंशियल एनर्जी में क्या पढ़ा था, W is equal to M G H, याद होगा, ठीक है ना। अगर वर्क डन कहाँ होता है, हाइट पे होता है, तो तो W is equal to M G H चलो फॉर्मूला लगेगा। तो एम जी का वैल्यू तो यहाँ पे दिया हुआ है, ये है ना एम जी, राइट। ये क्या दिया हुआ है, ये वेट दिया हुआ है। तो वेट कैसे मिलता है, मास और ग्रेविटी को जब हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो वेट मिलता है, यानी कि ये वैल्यू किसका दिया हुआ है, एम जी का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है। तो W is equal to क्या होगा, M G H divided by time taken by A. तो एम जी का वैल्यू मेरे पास कितना है, एम जी का वैल्यू मेरे पास फोर हंड्रेड, मैं लिख देता हूँ फोर हंड्रेड, ठीक है। एच का वैल्यू कितना है मेरे पास, एट मीटर, हाइट कितना है एट मीटर, राइट। तो एट डिवाइडेड बाई टाइम कितना ले रही है गर्ल ए, तो टाइम ले रही है वो ट्वेंटी सेकेंड। तो यहाँ से कैलकुलेट करते हैं, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ये कितना आ गया, वन सिक्सटी वाट, ठीक है, मैं क्या कैलकुलेट कर रहा हूँ, पावर कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो क्या आ गया वन सिक्सटी what. तो पहले वाली जो गर्ल थी उसका कितना आ गया वन सिक्सटी what. Similarly अगर मैं दूसरे वाले का निकालूँ, दूसरे वाले कितना आ जाएगा, power taken by girl B, फिर से एम जी एच करेंगे तो एम जी का वैल्यू वही कितना होगा four hundred, right, four hundred. और हाइट कितना है, हाइट भी सेम रहेगा, कितना है height, eight metre, eight metre divided by time of difference है दोनों, ठीक है। तो टाइम कितना ले रही है वो, फिफ्टी सेकेंड ले रही है, तो फिफ्टी कर देते हैं इसको, ठीक है, इसको इससे कैंसिल कर देते हैं और एट से इसको कैंसिल कर देते हैं, तो ये कितना आ गया सिक्सटी फोर what. Girl ए जो है उसने कितना पावर कंज्यूम किया, तो उसने कितना पावर कंज्यूम किया, वन सिक्सटी what का पावर कंज्यूम किया, ठीक है, उसका पावर कितना है वन सिक्सटी what है। और गर्ल बी का पावर कितना है, सिक्सटी फोर what है, ठीक है। तो मुझे कैलकुलेट क्या करना था कि what is the power expended by each girl, calculate कर लिया मैंने। तो power expended by girl A is one sixty watt and power expended by girl B is sixty four watt. समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, कभी कभी एग्जाम में क्या होता है पूछ देता है पावर से रिलेटेड न्यूमेरिकल, तो उसमें क्या करना है, उसमें इस तरह से हम लोग को यूज करना है। और पावर का जो फॉर्मूला है, एक ही फॉर्मूला है ना पावर का, P is equal to W by T, work. अब सपोज कभी कभी वर्क भी कैलकुलेट करना पड़ता है, जैसे यहाँ पे हमने W is equal to M G H का यूज़ किया। समझ में आ रही है बात। तो इस तरह के न्यूमेरिकल जो है वो आते हैं और हमें इसको सॉल्व करना पड़ता है। तो पावर समझ में आया होगा, ठीक है। तो पावर के बाद अपन लोग बात करते हैं किसकी, पावर के बाद हम लोग बात करते हैं कमर्शियल यूनिट्स, ठीक है। कमर्शियल यूनिट का मतलब क्या होता है, कमर्शियल यूनिट का मतलब ये होता है कि जो हम लोग अपने घर पे या इंडस्ट्रीज पे या कंपनीज वगैरह पे जो हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करते हैं, एनर्जी का यूज़ करते हैं, ठीक है, उसी को मैं बोलता हूँ कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी। और कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी में पावर का क्या है, पावर का जो है बहुत बड़ा रोल है। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी के बारे में। तो आइए जानते हैं कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी के बारे में। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कमर्शियल यूनिट बोलने का मतलब वो यूनिट है, है जो हम लोग जनरली हाउस होल्ड में यूज़ करते हैं। हाउस होल्ड मतलब हमारे घर में जो होता है, आपके घर में क्या होता है, ऐसा मीटर देखा होगा आपने लगा होता है, ठीक है। तो यही मीटर के बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं कि ये जो मीटर में जो रीडिंग आपको दिख रहा है वो रीडिंग क्या होता है, ठीक है। तो वो रीडिंग क्या होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, एनर्जी कैलकुलेट करना। मतलब एनर्जी कैलकुलेट करना मतलब क्या कि हम लोग के घर में जितना भी बल्ब है, फैन है, ए सी है, टी वी है, कूलर है, फ्रिज है, जो भी चीज़ चल रहा है हम लोग घर में, ठीक है ना, जितना भी अप्लायंस हम लोग घर में चल रहा है तो वो कितना एनर्जी कंज्यूम करता है, ठीक है, वो हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, कमर्शियल यूनिट से, ठीक है। तो कमर्शियल यूनिट जो होता है, कमर्शियल यूनिट एनर्जी का जो होता है वो होता है किलोवाट आवर। समझ में आ रही बात, क्यों किलोवाट आवर होता है? क्योंकि जूल जो होता है, हम जानते हैं कि एनर्जी का यूनिट क्या होता है, जूल होता है, ठीक है ना। लेकिन जूल क्या है, जूल एक बहुत भी छोटा यूनिट है, बहुत स्मॉल यूनिट है, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि जब भी हमको बहुत ज़्यादा एनर्जी कंजप्शन निकालना होता है तो उस केस में हम जूल का यूज़ नहीं करते हैं, और उस केस में हम किसका यूज़ करते हैं, उस केस में हम किलोवाट आवर का यूज़ करते हैं।
समझ में आ रही बात? किलोवाट आवर का यूज करते हैं। और ये किलोवाट आवर किसका यूनिट है? तो ये एनर्जी का यूनिट है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि ये कोई बोलता है पावर है, कोई कुछ बोलता है, लेकिन ये kilowatt hour is unit of energy, ठीक है। तो ये भी हम समझ लेते हैं कैसे ये एनर्जी का यूनिट है। तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है? पावर का फॉर्मूला होता है डब्ल्यू बाई टी, मुझे पता है, है ना। और डब्ल्यू में ये डब्ल्यू क्या है? वर्क है, यानी वर्क मतलब क्या है? एनर्जी है। तो अगर यहाँ से मैं डब्ल्यू का फॉर्मूला निकालने जाऊँ तो डब्ल्यू is equal to हो जाता है पावर इंटू टाइम। पावर का यूनिट क्या होता है? पावर का यूनिट होता है वाट। टाइम का यूनिट क्या होता है? सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ से देखिए, अगर मैं इसको इससे कंपेयर करूँ तो वाट है, इसमें वाट की जगह क्या है? किलो वाट है, है ना। और यहाँ पे सेकंड की जगह क्या है? आर है, ठीक है। तो ये यूनिट किसका है? हमेशा याद रखना, ये एनर्जी का यूनिट है। और इसको हम लोग जूल में इसलिए नहीं लिखते हैं क्योंकि जूल बहुत छोटा यूनिट होता है और कमर्शियल यूनिट में एनर्जी कंजप्शन बहुत ज़्यादा होता है, बहुत बड़ा होता है, इसे हम लोग दूसरा यूनिट लेते हैं, ठीक है। तो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं किलोवाट आवर, याद रखना है उसको। और उसको जनरल लैंग्वेज में जो हम लोग, जैसे हम लोग घर पे होता है ना, कभी कभी हम लोग ये नहीं बोलते हैं कितना किलोवाट आवर बिजली का कंजप्शन हुआ, यही बोलते हैं ना हम लोग कि कितना यूनिट बिजली खर्च हुआ। तो इसीलिए किलोवाट आवर जो होता है इसका दूसरा नाम होता है यूनिट्स, याद रखना, ठीक है। अगर सपोज कोई बोलता है कितना यूनिट बिजली खर्च हुआ, मतलब वो किसके बारे में बात कर रहा है? वो एनर्जी कंजप्शन के बारे में बात कर रहा है, मतलब वो बोल रहा है कितना किलोवाट आवर हमने खर्च किया। समझ में आ रही है बात, ठीक है ना। अब अगर हम लोग सपोज, जैसे मैंने आपको बोला कि किलोवाट आवर क्या एनर्जी का यूनिट है और एनर्जी का जो एस आई यूनिट होता है वो जूल होता है, तो अगर हम किलोवाट आवर को सपोज जूल में कन्वर्ट कर देते हैं, कैसे करेंगे कन्वर्ट? तो इस तरह से कर सकते हैं, one kilowatt is equal to कितना होता है? वन थाउजेंड वाट होता है, मुझे पता है, होता है ना। तो इस वन किलो वाट आवर में वन किलो वाट जो है मैंने उसको चेंज कर दिया वन थाउजेंड वाट में, सिंपल है, ठीक है। अब उसके बाद जो आर होता है, one hour is equal to कितना होता है? थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड होता है, पता है मेरे को, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड होता है। और जब इसको कैलकुलेट करता हूँ तो इतना आता है, मतलब कि वन किलो वाट आवर क्या है? एनर्जी का ही यूनिट है। कैसे पता चला मुझे? क्योंकि मैंने जब इसको कन्वर्ट किया तो ये जूल में आया, ठीक है। यानी वन किलो वाट आवर किसके बराबर होता है? Three point six into ten to the power six joule के बराबर होता है, ठीक है। समझ में आ रही है बात? तो ये जो है कमर्शियल यूनिट जो होता है एनर्जी का, ये क्या होता है? ये हम लोग जनरली यूज करते हैं कमर्शियल पर्पस में, मतलब घर के लिए, कंपनी के लिए, इंडस्ट्रीज के लिए, जहाँ पे क्या होता है, मीटर लगा हुआ होता है, ठीक है। और इसी से हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि हम लोगों ने एक महीने में, एक साल में, एक दिन में कितना यूनिट जो है एनर्जी को खर्च किया, कैलकुलेट करते हैं ना। और उसी हिसाब से हम लोगों के घर में क्या होता है, बिल आता है कि अगर हमने इतना यूनिट खर्च किया तो उसका इतना बिल आएगा। ऐसा होता है ना, सबके घर में इलेक्ट्रिसिटी बिल आता होगा, आप जानते हैं। तो आइए देखते हैं इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल, ठीक है। किससे related? Commercial unit of energy से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल देखते हैं और उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्या होता है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, ठीक है, कितना यूनिट खर्च हुआ, ठीक है, इस तरह से। तो आइए देखते हैं इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल। तो इस न्यूमेरिकल में ऐसा बोला जा रहा है कि Electric bulb of sixty watt, ठीक है, बल्ब का पावर है सिक्सटी what. अब ये सिक्सटी वाट जो है बल्ब, या आप, आपके घर में अक्सर बल्ब होगा या कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस होता है, उसमें हमेशा उसका रेटिंग लिखा हुआ होता है। कैसे रेटिंग लिखा हुआ होता है? अगर सपोज अगर आपके घर में बल्ब होगा तो आप उसको देखिएगा, उसमें इस तरह से रेटिंग लिखा होता है कि ऐसे two twenty slash sixty watt, ठीक है, इस तरह का रेटिंग होता है। सब अप्लायंस में होता है, अलग अलग रेटिंग्स होता है। जनरली ये टू ट्वेंटी सब में क्या होता है, कॉमन होता है, क्योंकि हम लोग के घर में टू ट्वेंटी वोल्ट का पोटेंशियल आता है। और बाकी ये क्या होता है, ये होता है जो अपरेटस है या बल्ब है या फ्रिज है या कूलर है, वो कितना एनर्जी कितना पावर कंज्यूम करता है वो लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो यही चीज़ बोल रहे हैं कि एक बल्ब है जिसका पावर कितना है, सिक्सटी what है, ठीक है, बल्ब किसका पावर कितना है, सिक्सटी what है, और बोल रहा है is used for six hour per day. कैसे यूज़ कर रहे हैं उसको, एक दिन में उसको हम लोग कैसे यूज़ कर रहे हैं, सिक्स आवर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, एक दिन में छः घंटे के लिए बल्ब जल रहा है। बोल रहे हैं कैलकुलेट the units, units बोलने का मतलब क्या, किलोवाट आवर, समझ में आ रही बात। तो बोल रहे हैं calculate the units of energy consumed in one day by the bulb. तो एक दिन में वो बल्ब जो है वो कितना एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, ठीक है ना, यही मुझे फाइंड करना है, एनर्जी फाइंड करना है उसका। तो सबसे पहले तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये क्या है, ये है हाउस होल्ड एनर्जी हम लोग निकाल रहे हैं। तो उस केस में हमें क्या करना चाहिए, पावर को किलोवाट में होना चाहिए पावर, और टाइम किस में होना चाहिए, आर में होना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि उसका यूनिट ही होता है किलोवाट आवर। तो यहाँ से हम कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले पावर कितना दिया हुआ है, power is given है सिक्सटी वाट। तो इसको मुझे कैलकुलेट करना होगा किसमें, किलोवाट में। तो जब मैं इसे किलोवाट में कैलकुलेट करूंगा तो सिक्सटी बाई वन थाउजेंड कर देते हैं, ठीक है, कैंसिल हो गया, सिक्स बाई हंड्रेड यानी zero point zero six kilowatt. ये क्या आ गया, पावर आ गया, किसमें आ गया, किलोवाट में आ गया, ठीक है, क्योंकि मैं कमर्शियल पर्पस वाला न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहा हूँ। उसके बाद फिर क्या बोल रहा है कि कितना एनर्जी वो कर रहा है, वो कितना टाइम चल रहा है, सिक्स आवर पर डे चल रहा है, यानी कि उसका टाइम दिया हुआ है, टाइम भी दिया हुआ है कितना, six hour, six hour per day दिया हुआ है उसका टाइम, ठीक है। अब मुझे कैलकुलेट करना है कि एनर्जी कंज्यूम क्या होगा। तो एनर्जी कंज्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, एनर्जी is equal to क्या होता है, किलोवाट आवर, यही होता है ना, किलोवाट आवर होता है। तो किलोवाट आवर कितना आया, किलोवाट कितना आया, zero point zero six kilowatt आया, राइट। और आवर कितना आया, टाइम कितना है, तो सिक्स आवर है। तो यहाँ से जब मैं निकालूंगा कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स, किसमें आएगा, किलोवाट आवर या फिर what, units, units भी लिख सकता हूँ। समझ में आ रही बात। तो इस तरह से क्या हुआ, ये कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा एक दिन में, इतना एनर्जी कंज्यूम करेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे दिया हुआ होता क्या कि how much energy is consumed in, suppose दिया रहता थर्टी डेज, तीस दिन में कितना करेगा, तो यही सेम चीज़ था, यहाँ पे मैंने एक दिन के लिए निकाला, अब मैं इसमें थर्टी डेज के लिए क्या करूँगा, मैं इसको थर्टी से मल्टीप्लाई कर देता, समझ में आ रही बात? फिफ्टीन डेज के लिए तो फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देता, ठीक है, समझ में आ रही बात। अब इसमें क्या होता है कि इसमें कभी कभी ये भी पूछ देता है कि अगर ये इतना दिन चल रहा है तो कितना इसमें आएगा इसका बिल, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपको अभी नहीं पढ़ना है फिलहाल, ये आपको आगे क्लास में पढ़ना है कैसे हम लोग कैलकुलेट करते हैं अमाउंट ऑफ बिल, ठीक है, इससे। तो आज के सेशन में हमने क्या जाना, आज के सेशन में हमने ये जाना, क्या जाना कि पावर क्या होता है, राइट, और पावर का एस आई यूनिट क्या होता है, वन what of power क्या होता है, उससे रिलेटेड हमने न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, उसके बाद हमने पढ़ा क्या, कमर्शियल पर्पस। कमर्शियल पर्पस के लिए जो एनर्जी हम लोग यूज़ करते हैं, हाउस होल्ड पर्पस के लिए जो एनर्जी हम लोग यूज़ करते हैं, उसको हम लोग किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, उसके बारे में भी हम लोगों ने जाना और उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया। तो होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। फिर भी कोई डाउट व क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। तो मिलते हैं बच्चों अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and thank you.